तो तो एक परवाज है पुर्दोर एक आवाज है खामोशियों की है जुबान चल दे तो चल दे कारवान वो है जहाँ वो है जहाँ लगती है जैसे आसमा तो है यदी वो रोशनी ते जहाँ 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 नमस्कार ते जहाँ कार्केम बे आफ सबका स्वागत है मैं हूं ममता चूपड़ा हमारी जिन्दगी के कटू सकते और उससे जुड़े अनुभव जब किसी बाल मन पर गहरी छाप छोड़ देते हैं तो उससे सुलक्ती सोच से पैदा होता है जिन्दगी का अडिक लक्षे जिसके सामने सभी तमन्नाएं, सभी इच्छाएं निरर्थक साबित हो जाती है हमारी आज की तेजस्विनी लगदाक की पहली महिला डॉक्टर हैं जिन्होंने अपना पूरा जीवन लगदाक की महिलाओं के महिला रोगों से जुरी समस्याओं को हल करने में ही समर्पित कर दिया कटिन परिस्थितियों में तुशकर लक्षे साथ कर आप अकेले ही चल पड़ी इस मुश्किल राह पर और आपके अदम में इरादों की वज़े से ही आज लगदाक की महिलाओं का स्वास्ते की तस्वीर ही बदल गई है आपके सरहनिय कारियों की ही वज़े से साल 2005 में जब विश्व के सभी देशों से एक हजार पीस वुमेन की सूची तयार भी तो उसमें आपका नाम भी शामिल किया गया और आपके सरहनिय और समर्पित योगदान को देखते हुए भारत सरकार ने आपको साल 2006 में पदमिश्री और उसके बाद साल 2020 में पदमिभुशन के सम्मान से नवाजा हमारी आज की तेजस्वनी है लदाख की पहली महिला डॉक्टर, डॉक्टर सेरिंग लाहडॉल बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो ना केवल छोटी उम्र में ही बड़े मनसूबे ठान लेते हैं बलकि उन्हें हासिल करने के लिए पूरा जीवन लगा देते हैं डॉक्टर सेरिंग लाहडॉल ने एक ही मकसद से डॉक्टरी की पढ़ाई की और अपने आपको तयार किया कि इस्त्री रोग विशेशग्य के तौर पर लदाख की महिलाओं के काम आ सके 1977 के दशक के अस्पतालों में बमुश्किल पर्याप सुविधाओं की जटिल परिस्थित्यों में भी उन्होंने हार नहीं मानी उनके अदम में इरादों से लदाख में महिलाओं के स्वास्ते की तस्वीर ही बदल गई डॉक्टर लाडॉल ने स्वास्ते सेवाओं के साथ साथ महिलाओं को इस्त्री रोगों और सही पोशन को लेकर जागरू करने का भी बीड़ा उठाया और रोग निवारण में एहम योगदान दिया 75 साल की उम्र में भी मरीजों की सेवा में लगी डॉक्टर लाडॉल अब सर्वाइकल कैंसर के इलाज की सुविधाएं आम जन को उपलब्द कराने पर काम कर रही है 2005 में उन्हें विश्व भर से नोबेल पीस प्राइस के लिए चुनी गई एक हजार पीस वुमेन के सूची में भी जगा मिली केंद सरकार द्वारा स्वास्ति के क्षित्र में उनके सराहनिय योगदान के लिए पदम श्री और पदम भूशन से सम्मानित लद्दा की पहली महिला डॉक्टर डॉक्टर सेरिंग लाडॉल ही है हमारी आज की तेजस्वनी डॉक्टर लाडॉल बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे कारिकरम तेजस्वनी में अपको देखके करते ही निश्वास नहीं होता है डॉक्र लाडॉर कि इस उम्र में, यूर सेवंटी फाइव यूर्ड लाडॉर ना, इस उम्र में भी आप यह आप पेशेंस भी देखती हैं, क्लिनिक भी जाती हैं. जी जी है. है बहुत खुब बहुत खुब और इसमें आप इतने लोगों के प्रेना स्रोथ है आज जॉक्टर लाडॉल आपके जिंदगी एक ऐसी कहानी है जो बहुतों को प्रेनित कर सकती है इसलिए आप से शुरुआत करना चाहूंगी समान के साथ की 1979 में जब आप डॉक्टरी डॉक्टर बनी थी उस वक्त कैसा महौल था किस तरीके की सुविधाए उपलग थी कैसे डॉक्टरी की प्राक्टिस आपने हॉस्पिटल ने की उस समय जिहां एक छोटा सा डिस्टिक हॉस्पिटल कहा जाता था बहुत ही छोटी से जहां पर फिस्टिस अल्मोस मिनिमम थी तो शुरू से रिस्टार करना पड़ा टेबल से एग्जमिनेशन टेबल से लेके और अबरेशन थैटर हर एस्पेक्स में सारा कुछ बिल्कुल नए से मैं पहली गाने कॉलोजिस्ट यहां पर पोस्टिंग हुई थी यहां पर मेरे लिए कोई ऐसी चीज नहीं थी जो रेडी मेड हो हरी चीज शुरू से ही डिमांड करना पड़ा है यह चाहिए वह चाहिए आइस्था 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 तो तो तब लोग बिल्कुल अवे कियर के लिए आते नहीं थे और साथ में कोई गाने कॉल्जिकल प्रॉब्लम होगा वह भी लोग को बता नहीं सकते थे क्यूंकि बहुत श्याय होती थी हमारे पेशिंट और नंबर पेशिंट वेरी लेस तब शुरू से पांच पेशिंट से स्टार्ट हुए तो हर एक कि मंतामे आई गुया है तो उन्होंए शुरू किया आहिस्ता इसता दिन बा दिन, मेने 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 सालों सालों इत टू के लोंग टाइम जी, डॉकर लादोहर, आप महिला रोगों की डॉक्टर थी, और अमूमन पड़े लिखी महिलाएं भी महिला रोगों को लेकर जादा सजग सचेत नहीं होती हैं, लगडाक में उस वक्त जब आप महिलाओं के बीच जाती थी, महिलाएं आपके पास आती थी, तो कहां तक आप स्थाफित हो पाता था आप लोगों के बीच में कि वो आप में इतना विश्वाज यता पाती कि वो अपनी पर्सनल प्रॉबलम्स जो महिला रोगों से चुड़ी हैं वो भी शेयर कर पाती हैं, मेरे खाल में जो पेशन्स आते थे, वो उद सबने साथियों को मोटिव में ही, तो यह जाके ना दूरदरा से लौप हो ता अपने रिष्टेदारों जान पेचान के लोगों को पता लगने लगा, तो हाईस्ता हाईस्ता वो नो भी शुरू किया कि यहाना डॉक्टर को कंसल करना, जब उनको लगा कि यहान ज़रूरी है आना है और हमें फायदा ह तो हो खुद कर्मीन्स हो गए इसी तरह से आईस्ता है इसको लोंग टाइम लेकिन आपने जैसे कहा कि एक एक जामनेशन टेबल से शुरूरात करने पड़ी एक चीज के लिए बोलना पड़ा लेकिन लेहलदाख तो वोग शेत्र है जहां बहुत ठंड पड़ती है, माइनस टेमप्रेचर चले जाते हैं, छेचे महीने वहाँ पर इसी तरिके का महौल रहता है, ऐसे में महिलाओं के रोगों के साथ साथ गाइनकालोजी का रोल करना, क्या भी अब हार एक दिक्ते पे प्राक्टिकल प्राग्लम्स क्या आई थी आपको? कभी यकीन नहीं कर सकते थे, इतना ज्यादा पूर हमारे पास बिल्कुल फेस्लिटिस की कमी थी, प्रोपर स्टाइलाजर नहीं थे, हमारे आटो क्लेव करने के लिए एक छोटी से वह आटो क्लेव था, उसमें एक डॉक्टर के लिए शीट्स होगारा करना, ग्लाउस होग की पॉर्डर लगा के आप देखते थे, इतनी हमारे पूर कंडिशन थी, अब मगर ऑपरेशन के टाइम पे जब पेशिंट का ऑपरेशन होता था, अब्रोपन करना था, यूर सपोस्ट तो एस्ट्रालाइस थी, बिल्कुल कम्प्री स्ट्रालाइस थी, उसके लिए छोटा साटो के लिए था, ड्रम्स थे, थोड़े थोड़े एगए करके हम करते थे, तब इलक्रिक फिसल्टीज नहीं थे, और टेमपरेशर बहुत थी, मालब, 30-35 तक चली जाते थे, सर्दिहूं में, शिक्स मन्त के लिए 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 लिदाख बन था, बिल्कुल कट-off from other places, except for the air lift अगर कभी, हफ़ते में एक बार आते थे, डकोटा, अब इमेजन कर सकते थे, कुछ facilities की इतनी कमी थी, मुश्किल लगता सामने, जो कुछ करना था, हमने medical problems थे, हमने यह ही solve करने की कोशिश की, लगी लिए अपने जो डॉक्टर साइबान थे, मेरे सेनियर, फिजिशन, सर्जन, अनस्थेटिस, अप्थमोलिजिस्, वो लोग सब खड़े हो जाते थे, help करने के लिए, आम तोर पर प्रेग्नेंस में तो बहुत acute emergencies होती है, आम तो, कोई abortion case आया, कोई APH आया, PPH आया, औ और preparation बिल्कुल नहीं है, हमारे पास proper heating system नहीं था थेटर में, labor room में delivery करते हो, जहां पे baby के लिए 30 degree centigrade होना बिल्कुल जरूरी होता था, हम minus temperature में babies को deliver करते थे, और table के नीचे हम store जला के table को गरम करते थे, अब imagine नहीं कर सकते, kerosene or store से, इतनी हालत बुरी थी, तो, अब imagine कर से, अब अभी कोई सोच नहीं सकते, इविन आर लोकल डॉक्टर्स को नहीं समझ सकेंगे, क्यूंकि इतनी हालत खराब थे, तो, infectious, infection बहुत कम होती थे, क्यूंकि, they are not used to antibiotics, थोड़ी सी, बिल्कुल milder form of antibiotics को respond करते थे, infection की problems, जैसे दुसरे जगों पर होती, यहां होती ही नहीं थे, इम्यून थे हो सारे. चुकि आप महिला डॉक्टर थी, और महिला हैं महिला डॉक्टर से ज्यादा आगे बढ़कर अपना इलाज करा सकती है, एक विश्वास भी था, तो आप भी क्या इन दूर दरास के हिलाखों में जाती थी, क्योंकि आपने कहां कि आने जाने के रास्ते नहीं थे, वाहर नहीं थे, ऐसे में परेशन सक कैसे पहुचा जाता था, आप क्या कदम उठाते थी? लेकिन मैं गोड़े पे चड़के एक स्रिफ छोटी छोटी हिली एरियास पर, रात को कभी जाना पड़ता था, गोड़े में जाते थी, गोड़े पे चड़के जाते थी, पेशन को लेने के लिए, कभी-कभी एक्यूट एमर्जनसी आते थे, बहुत सीरेस पेशन एक गाउ अबर्जनसीज में, वहाँ पे हमने फिर लाग के यहाँ पर अबरेशन किया, लग्की लिए एवरिधिंग वेंट इस तरीकेगा, तो रात में बरफ के बीश में जब डलान पे चड़ना होता था, वहाँ आपके लिए वो नी था, सादन रोट प्रोपर नी थी, अंदेरे म बिल्कुल आपको इसको गुटना टेक के चलना पड़ता था, वैसी हालत में भी गए, क्योंकि मैं इतनी तफ थी, क्योंकि अपना जिंदगी ऐसी अलाके में में पली, पलंड मेरे पोशन यहाँ ही हुई थी, यहाँ पैदा हो गई थी, हर एक हालत को भी समझती थी, तो मे मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं था, लेकिन रात को चलना जरा ड्रावना से भी था, दरिया सिन के किनारे से एक डलान से चड़ के दूसरी तरफ से, हलंकी गोड़े पे चड़ के वो लोग को मेरे को असकोट करते थे, मगर फिर भी अंधेरे में आप इमेजन करिए, व तो चुक्के से जाना पड़ता था, इतनी हालत खराब होती थी हमारे हो, अब तो सठके बनी हैं, आशो प्रोब्लम में थे, बिलकुल, वाने इतने मुश्किलों का सामना आपने किया, अपने मरीजों तक पहुंचने के लिए, और इसलिए ये सवाल बनता ही है, डॉक्टर के लाइन से ही जूना है? तो जो भी हो, LMP थी, वो उसकी 3 years course होता है, तब डॉक्टर भी यसे नहीं मिलता है, गाने कॉल्जिस नहीं थे, तो मैं बहुत इंट्रेस होती थी कि बस बहुत बढ़िया है, और दुसरे तरफ मेरे दादा जी बीमार हो गया तो मैं मुझे सिल सर्जं के पास बेजा, कि व जो भी डॉक्टर भॉराना गिंगे, इसी तरही के से अब जब मेहलाओओ नो को डिलिवरी की प्रपलीम्स, ब्लेरिंग की प्रपलीम्स, क्योев प्रोब्न हो, कि डैत्थ होती थी. आस सोछदी हमेरे जगे पे मैं सुछती ही इतनी ज़रूरत है हमारे जगे जिस 데ьяकने जग जो आप्सेर्टिक प्रॉब्लम पहले से उनको वर्निंग दे के हाई रिस्क को स्क्रीन करना उनको समझाना आपकी सियत में ते डाइट न्यूट्रिशन तो साथ ने उनको बताना है हाईजिन कितनी जरूरी है अब अपनी हेल्ट का खाल कितना रखना है अपने जो खाने को स् शीजें मैंने फिल किया कि इसकी जरूरत है यहां खासकर लोगों को पहले एजुकेट करने की जरूरत है मुटिवेट करने की जरूरत है वाई इंपोर्टन टू अटेंड होस्पिटल जूरिंग प्रेगनिस्टिए वह मैरी मुझे यह लगा कि यह जरूरी है कुछना करने की कि जरूरी है जरूरी है जरूरी होती है लोग फुर्टन टूरूरी होती थी एक लेडी अंटचबल भी आपको जगरुता करने के लिए भी आपने कहा कि काफी महनत करने पड़ी जी हाँ, पहले जब भी डिलिवरी होती थी, एक लेडी अंटचिबल भी हो सकता था, कहते हैं देव देवता था, आपनी डिफरेंट फैमिलीज के लोग उस पर नहीं आए, उनके साथ नहीं बात कर सकते थे, उनके साथ मुलाकाप नहीं करते थे, क्योंकि उनको ड़रता हमार पर देवता नराज हो जाएंगे, फिर हम पर कुछ बुरा आफर होगा, उस ट्राइब के तेवुस थे, तो मेरे अपनी फैमिली में, मेरे मादर जब डिलिवर, उनके डिलिवरी होती थी, जब मेरे छोटे ब्रदर सिस्टर्स जब डिलिवर हुआ, तो हमें इजाज़त नह हमारे घर में काम पर आते थे, तो वो जड़ से नहीं आते थी, जो काम के लिए भी आएं तो वहां से बुलाते थे, कि बताएए ये हमें चाहिए, वो चाहिए, ऐसे बाते होती थी, इस हमें के फैमिली में ऐसा ही है, कि जो सोशल गैधरिंग्स और अगरा, एक किसी के पास आप साथ दिन के बाद जा सकते हैं, किसी के पास एक मेने के बाद, मेरे अपनी फैमिली में एक मेने के लिए बच्चों को मा की कंफाइनमेंट रूम में जाना मना था, और उनके, जो उनको खाना खिलाते तो एससिस्टन जो उनकी, उनको जड़ा सा सर्विस देती थी, एक बरतन अलग से रहते थे, कीचन से बनाएके उसमें उल्टाते थे, नॉन टच्च वे, महिलाओं के मुश्किले और बढ़ जाती होंगे ऐसे हालात में, लेकि ड़क्टर लाड़, आपके जैसे परिवार के अगर हम बात करते हैं, तो खेती बारी का काम था आपके परिवार आपको कि नहीं हमारी बेटी पढ़ना चाहती है तो उसे बढ़ाएं। जाएंगे, मेरे दादा जी कहते थे, अच्छा काम करने के लिए कोई बुराई नहीं होता है, इतना ज्यादा फ्रीटम थी मेरे लिए, वो विश्वास मेरे कोई पता लगा, मुझे कोई शक होने की गुझाएश ही नहीं रखा था, कहते हैं अच्छा काम करें, कोई भी दे होता है, नराज नहीं होता है, आप जरूर मेरे जा सकते हो, हैंडल कर सकते हो प्रेगने लेडिस को, आप डिलिवरी एटेंड कर सकते हो, कोई जड़ नहीं है, इस टाइप की मेरे उनकी विश्वास थे, मेरे दादा, मेरे फादर, मेरे दादी, दादी हैं हमें ग्रूम करत में आप मैं समझती हूँ वो मेरे खार मोडरन एज जैसे थी उस हिसाब से उनकी सोच और ने अगर अगर का पूरा सपोर्ट मिला डॉक्टर लाडॉल और इसलिए आप बढ़ गई और अगे डॉक्टरी करने के लिए आप श्री नगर पहुंच गई तब ही क्या कुछ मुछ् कि अध्यापत थे किस तर्के की ट्रेनिंग हुई आपके किस तर्के की मेडिकल की शिक्षा थी आपके उस दौर की क्योंकि पुराने बद की बात कर रहे हैं हम अब देखिये शुरू शुरू में कॉलिज में पगड़ी प्रीमेडिकल में पड़ा वहाँ पर भी मुझे बहुत सपोर्ट मिला उसी होस्टल में कॉलिज की केंपस में में हमारे गर्ल्स होस्टल थी वहाँ पर तो टीचर्स थे भाहर से डिपुटेशन पर आए गए वह पी उसे स्टाफ रूम बे रहते थे अगर में लदाखी होने के वज़ा से वो बिलकुल डिफरेंट थी दूसरों से बोल चाल में रहन सें में कोई थोड़ा सा उन से अलग से थे तो उनको यह लगाई यह बहुत दूर दरास की आए हुए हैं उन्होंने कहा कोई मुश्किल फिर जाके में प्रेमिरिकल करने के बाद में मेडिकल कॉलिज में सीट मिला तो वहां पर मुझे लगा आप तो मैं बहुत ही अच्छा हो गया मैं यहां पर फिक्स हो गई हूँ अब में अची तरह से पढ़ओंगी बहुत मेहनत की बहुत मेहनत की क्यूंकि हमारी एजुकि स्टेंडर्ड वह चीज नहीं था जो स्टेंडर के लोगों को था अपने बराबरी के लिए अपने उसके लिए बहुत मैनत करना पड़ा और लगी लिए टीचर्स बहुत महरवान थे उनको पता था कि इतने दूर दुराज उलाकर से आई है तो इनको जरा सा हम एंकरज करे कैया यह मानें ढूक्टर लाडॉल कि आप हमेशा यही सोच के पर आपको तयार कर तरही है एक डॉक्टर के तौर पर क्या आपको लगडा के महिलाओं कि जाकर सेवा करनी है क्या यह सोच हमेशा आपके मन में वह पर्श थी कि नहीं मुश्किन थी वहां पर आपके सामने त अगर आप चाहते तो कहीं भी किसे बड़े शहर में जाके प्राक्टिस कर सकती थी लेकिन नहीं आप तो वापस लड़ाग गई जहां कोई वसा ऐसी कभी बनक भी नहीं पड़ी मेरे को सोच में कोई चेंज शुरू में जो सोची में उस पर डटी रही कि यहां ज़रूरी थी जहांशारों में इतने डॉक्टर्स हैं फिसल्टीज है सब कुछ है करने के लिए हमारे वहां पर था ही नहीं कुछ तो एक लोक सब्सक्क्राइमति के वहां जाए के इसर जो होसकता है मेरे स्थेंगों मेरे मेरे में हमेशा रही है ये अमेरे कछा थम ऑने कोई चेंज नहीं लगी रही और अगर आपके अपने मर्जी थी तो परिवार में क्या विरोथ नहीं किया इस पात का बिल्कुल मेरे लिए फ्रीजम था बिल्कुल जो मैं चाहती थी वही करने एक तो मैं बहुत मेहनत करती थी कि मैं डॉक्टर बनो उसी में इतने बिजी रहे सोच में को तो एपिशन लिया और वहां पर फिर तो समझ लीजिए मुझे मेरा सब कुछ अच्छा फुल्फिल होने लगे थे बहुत चीज़े जो आते गए सब कुछ फिसलिटीज मिलते गए एंकरेश्मेंट मिलता गए इंस्परेशन मिली इन चीजों से मैं और बतलावाई इन दिलिवरी करवाई है, ये कहना गलत नहीं होगा. क्या है ऐसा जो आप उच्छाहित करता रहा जिंदगी भर कि आप लगाता आगे बढ़के काम करती रही? जी हाँ, क्योंकि लोगों का मेरे को बहुत सपोर्ट मिला, बहुत प्यार मिला, उसी ने मेरे को ज्यादा ज्यादा इंस्पायर किया है कि मैं और कुछ करूँ, और श्कूर करूँ, मैं इससे बढ़के, मतलब पीशे मूरके कभी ने देगा। तब और अबे क्या फ्रग नजर आता है आपको क्योंकि मेंस्ट्रेशन, मैनु पॉज या ऐसे विशे होते हैं छिर पर खुणकर बात ही नहीं होती है, आजकल बेमेरे बात ही होती है, लेकिन लगई लगदां में तब और अबै क्या फर्ग है? तो शुरू में तो बिल्कुल कुछ समझते नहीं थी, लोगों को पता भी नहीं था, आप यहां तक की है, उन्होंने, अब सब मुझे लगता है कि एजुकेटिट हो गए हैं, वो awareness बड़ी है, खुद आते हो आते हैं, पुछना नहीं पड़ता है, इसमें काफी टाइम लगा लोगों को एक, पेशन से पेशन को प्रपोगेट के इस तरह से, एवियर्नेस प्रोग्राम ऐसे स्टाथ है, हमारी पेशन अगर अगर कन्विन्स थे तो वो दुस्तों को भी मोटिवेट करते थे, जैसे फैमिली प्लैनिंग, फैमिली नॉम्स को कैसे रखना है, चुछ उन करते थे, परिफरी में, रिमोट अरियास में, विद माई टीम, अंडर लोकल एग्जम में, इसके, वो मने ऑपरेशन परफॉर्म किया, विदाउट ऑपरेशन टेबल, इमेजन कीजिए, इसमें इंपरोवाइज जैसे, ऑफिस के कोई टेबल लेके, उस पो टांगें लगा कि फिर उसके बाद हम उनको पोजिशन दे के ऑपरेशन करते थे, तब हमारे एक बहुत महरबान, बहुत थी, लेर्नर परसन थे, डॉक्टर, हभी बुला कांट, उन्होंने, उन्होंने, एक वो मंगवाया, गौर्मेंट को लिख के लिख लेप्रोस्कॉपिक के देश थे, इंस्टूमेंट लाया था, लेप्रोस्कोप लाया, तो उसके लिए ट्रेनिंग के लिए में इस्टेन अगर एक मेने के लिए गई थी, गौर्मेंट ऑफ जेनके में जब हम स्टेट में थे, तब ही बहुत चेंजिस आ चुके थे, नया हॉस्पिटल मिला है, सेने हॉस्पि लिए रिएलयूज्टिति अप्ज़॥े ने दाव ने और सरजन ё पांच पा चेचे चे, फिजिशन पांच पांच छेचे, पिडियर्टिशन है, एनस्थएस्टि स्टैक्टऌोलोगॉजिट जियर्स्टहलिст है, साइकोलोगяжिस्टए, साइकोलोगॉजिस्टहे, सायको कुछ भी नहीं था हर एक चीज को आपको स्टोर करना पड़ता था लेंग लेके आप पेशन को इंजेक्शन लेने जाते थे अब यगीन कीजिए प्रोपर हमारे पास ट्वालेट नहीं था इतनी हालत खराब थी आप तो आप समझ लेजे इस वन अफ दे बेस्ट डिस्टिक ह आपके जिन्दगी का सबसे बड़ा सबक क्या है जी मैं सोचती हूं मैं जो काम करूंगी उसको ठीक डासे करूंगी और इसले करूंगी विड़त इनिट इनिट दिस्क्रिमिनेशन ओके आपके टीचर्स आपके अध्यापकों के तरफ से डॉक्टरी का सबसे बड़ा लेसन जो आपने सीखा हूं वो ही कहते थे बी पंक्च्छल इन यूर ड्यूटी यह आप ऐसे नहीं करें कि देर से जाएं तो आपको ड्यूटी करना ही है टाइम पर जाओ जब भी कॉल आए तब भी जाना है विड़ाउट एनिडिले आपने जिन्दगी पर महिलाओं के साथ महिलाओं के लिए काम किया एक ऐसी बात जो आपको लगता है महिलाओं को ध्यान जरूर देनी चाहिए जब पी और अरट को कोई प्रॉबलम हो बिना हीच की चाने के डॉक्टर को वो आप बता देना चाहिए कोई चीज़ छुपने की कोई जरूरत नहीं है यह इन्सानी जिन्दगी में हेल्फ प्रॉबलम होती है इसमें कोई आप और नहीं करना चाहिए आपके मरीजों के आपने इतनी सेवा की है, कौन-कौन से नाम है जो इन मरीजों ने आपको दिये हैं, प्यार से? हा, मेरे को तो हर कोई जी, मेरे जो बड़े लोग बैटी कहा करते थे और और उड़ते और बदाबरगे के लोग मेरे को दीदी कहते थे, लड़ाorphा मैं अच्य कहते हैं, और छोटे बचिए कोई आभाझी कहते हैं, कोई बढ़ा जी, इसागी है अम्र के इस पड़ाग पर कौन सा ऐसा काम है जो अभी आपको लगता है कि अभी ये काम मुझे जरूर करना है गड़ाग में जरा सा कैंसर की इंसिडंस में में सर्वाइकल कैंसर काफी प्रविलेंट है तो मैंने सोचा है इसको स्क्रीनिंग करने की सुबिदा होनी चाहिए तो इसलिए मैंने पोशिश किया अपने फ्रेंड्स को कंटेक्ट करके इफ ये किन हेल्प अस मेरे एक फ्रेंड है वो एक्सपर्ट है तो उनको मैंने इंग्वाइट किया था यानि आप सर्वाइकल कैंसर पर अभी काम करना चाहती है कि लोगों के स्क्रीनिंग के लिए आप पिश्तर साल के हो चुकी हैं शेतर साल चल रहा है आपका आज भी आप मरीजों को देख रही है काम कर रही है कब तक आप अपने आपको इसी तरीके से स्क्रीय देखती है जब तक मेरे हैल्थ पर्मिट करें बेंटल फैकल्टी अच्छा होगा अभी याद दाश में भी थोड़ा सा चेंज आना शुरू हो गया है नजर तो मेरा ठीक है जरा मेरी जरा मेरे काम होना शुरू किया इसलिए जरा सोचती हूं जब तक मैं कर सकूंगे मैं जरू करूंगे अभी भी अभी कुराने की वज़ा से थोड़ा सा फिर आज कल में काम ने कर रही है बिल्कुल लेकिन सभी लोग यही चाहेंगे कि आप हमेशा यू ही उनके बीच रहे और इसी तरीके से मरीजों को देखती रहें महिलाओं को जाकरू भी करती रहें और जो आप सोच रही है वो आप कर सके यही शुप कामना है हमारी आपके साथ है बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्र लाडॉल हमारे साथ ते जस्वनी काईक्रम में बार रहें अज के बसिता ही लेकिन आप अपने एमेल्स, अपने सुझाव, अपने सुझेशन्स हमें तो अगलब ते फिर होगी मुलाकार आएंगे एक और ते जस्वनी के साथ, नमस्कार